जैन दोस्तों बहुत खुशकबरी है मुंबाई कर्स के लिए Congratulations to Mumbai कर्स हमारा जो positivity rate है वो 4.40% पर आ गया less than 5% और bad oxygen occupancy जो है 27.12% आ गया बहुत-बहुत Congratulations to all Mumbai कर्स लेकिन यहां पर दिक्कत एक बात की है कि Place of Worship जो इबादत गाहे है जैसे मस्जिद है, मंदीर है, गुरुद्वारा है, गिर्जा घर है, चर्च है और बुद्ध वी आ रहे हैं यह सारी चीज़े जो हैं बंद हैं बंद होने के कारण जो मांसिक, शान्ती और सुकून चाहिए लोगों को वो नहीं मिल पा रहा है और अब हम इस कंडिशन में आ चुके हैं कि यह जो मस्जिद हैं या इस तरह के प्लेज़ेस वर्शीब जो है, इस चालू कर दिया जाए, शुरू कर दिया जाए तो मेरी रिक्वेस्ट है, महागाडी विकास गवर्मेंट से, चीफ मिनिस्टर उद्व ठाकरे से, कि ऐसे लोकेशन आप फाइंड आउट करें, जैसे मुंबई के अगर मैं बात करूँ तो 24 अड्मिनिस्टेटिव वर्ड्स हैं, इस वर्ड में आप फाइंड आउट कीजि और बुद्ध वियार, ऐसे जो भी प्लेज ऑफ वर्शिप से सब को शुरू किया जाए, ताकि लोग अपने खुदा के साथ, अपने मानने वाले के साथ, अपने ईशिवर के साथ, कनेक्शन फिर से एक बर बना सकें, और लोगों को मन की शान्ती मिले, और लोग सुकून से अपनी लाइफ को फिर से एक बर रिस्टार्ट कर सकें, इसमें जो MLS है, मैं स्पेशली मुस्लिम MLS से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि सरकार को आप ये बताईए कि आपकी मस्जिद में जब भी लोग नमास पढ़ने आते हैं, तो वहाँ पर सैनिटाइजेशन का पुरा ब बंदोबस्त किया जाएगा, और मस्जिद के अंदर जो लोग नमास पढ़ने आते हैं, वह बहुत ही लोकल लोग होते हैं, यानि कि अगर कंटेन्मेंट जो नहीं है, तो मस्जिद के अंदर अगर 150 लोग अगर नमास पढ़ने के लिए आते हैं, तो वह खत्रे की घंटी न उपन कर दिया गया है, बसेज में फुल केपैसिटी ऑफ सिटिंग दे दी गई है, तो मस्जिद में भी कहीं न कहीं नमाजियों को अलाफ कर देना चाहिए, नमाज पढ़ने के लिए, और साथी साथ तमाम मंदीर, मंदीर, गुरुदवारे, चर्च और बुद्ध विहार क को भी खोल देना चाहिए, ताके लोग अपने अपने वर्शिप्स को परफॉर्म कर सकें, और प्लेस फ़र्शिप्स में जा सकें, ताके उनको दिमागे सुकून और दिली सुकून मिल सकें, तो इस वीडियो को जितना हो सकें, आप शेर कीजिए, और ये वीडियो उद्ध जय महराद,